जैश्री केदार केदार घाटी में आज का मोसम अभी तक तो खुला हुआ है कल पांच बज़े तक शाम के बारिस होती रही जमा जम बारिस हेलिकॉप्टर सेवा भी बन थी शाम को कोई साड़े छेवे साथ बज़े के करी एक ही हेलिकॉप्टर आये था यह है केदार बाबा और यह है आज का मोसम और यह है रामानंद आसरम और वो उपर गईया चर रही है और यह बाबा परस्थान कर चुके है यह आ चुकी है फोग गवरी कुंट से अब यह पूरा कोहरा लग जाएगा और बारिस सुरू हो जाएगी हेलीपैड में अभी तक एक हेलीकॉप्टर आया है सुबह सुबह आज शायद मोसम साफ रहेगा देखते हैं और यह मैं कुटिया बना रहा हूँ इस्ट्रक्चर खड़ा हो चुका है पांसो मीटर की दूरी पर कैदार भाबा से और कल तो अलग नंदा पूरे अपनों फान पर थी आज जो है थोड़ी शांत है शांत क्या पूरी शांत है कल यह पत्थर दिखाई नहीं दे रहे थे यह जो गोल गोल पत्थर दिखाई दे रहे हैं यह दिखाई नहीं दे रहे थे वह हैं कैदार भाबा यह सेवा की जारी है दिल्ली से आया हूँ मैं यहां पर सेवा करने के लिए बाबा आश्रम की रामानन स्वामी रामानन आश्रम संत आश्रम यह गौसाला लो जी अभी तक तो देखो यह पैक कर दिया है मोसम हो जाया है पूरा पैक हुसम पहाड़ों का ओ साहिबा हुसम पहाड़ों का क्या कहना के बारो महिने यह मोसम जाड़ों का क्या कहना के बारो महिने यह मोसम जाड़ों का हो गया पैक अगर जो यह अपडेट आपको अच्छी लेगा तो कैट्स चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंट में जरूर कुछ न कुछ लिखें जैश्री कहदार जैश्री स्वामी रामानेंद आश्रम कुछ भी श्री ललिख जी महराज जो आके अच्छे स्वामी है और मैं धन्यवाद करना चाहँगा रूरल टेल्स वालों का संदीक गोसाई जी का जिन्होंने एक सीरीज बनाई थी एक आश्रम ऐसा दी उसी कोई देखके मैंने ललित महराज जी से संपर्क किया था तब ही मुझे यहाँ पर सेवा का मोका मिला बहुत अच्छे संते चलिए आज इतना ही